दोस्तों ये पूरा वो तंग दर्रा आप दे सकते हैं जहां पर नीशन युद हुआ था इकबाल था बुलंद उसे दूल कर दिया मद जिसका था परचंट सारा दूर कर दिया राना परताब इकलोते थे एसे वीर जिसने अकबर का सारा गमंड चूर चूर कर दिया नमस्कार दोस्तों स्वागत करते हैं आप सबी लोगों का हल्दी गाटी के एतियासिक वीडियो का अंदर दोस्तों इस वक्त हम कड़े हैं हल्दी गाटी के अंदर और हल्दी गाटी का इस एतियासिक वीडियो हम देखने वाले हैं और दोस्तों वीडियो आपको पूरा देखना है और हल्दी गाटी का रियल दर्रा जो है जहां से युद प्रारम हुआ था वो भी हम देखने वाले हैं और मेरे पिटेक बोड लगा हुआ है यह आप देख सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो का हम सुरू करते हैं राजस्तान के रासमन जिल्ले में इस्तित अल्दी गाटी का युद 18 जून 1500 चंतर इस्ति को खमनोर यूं पलीचा गाउं के मद्य तंग पहाडी दर्रे से आरंब होकर खमनोर गाउं के किनारे बनासमन दी के सहारे मोलेला तक कुछ कंचु तक चला था दोस्तों यहां की मिटी देखेंगे तो फूरी हल्दी है जैसे की हल्दी होती है यह आप देख सकते हैं इधर लाई है यह यहां की मिटी देखिए यह पूरी हल्दी है बिल्कुल पूरी हल्दी है हल्दी की तरह यहां की मिटी है दोस्तों हल्दी गाटी का युद जी वो वीर शुरोमनी महाराना परताप और जलालूदिन अकबर के बीच हुआ था और युद इतना भेंकर हुआ था कि मतलब इतना रक्त बहा था कि एक तलाई जो होती है रक्त की वो पूरी बर्ग अठारा जून पंदरा सो चंतर को इस द्रम युद के कुरू चेतर विश्व प्रसिद रण छेतर हल्दी गाटी में वीश्व सूर्य परताप समयने वीर शुरोमनी महाराना परताप ने मातर भूम यें हिंदी सुन्सकर्टी की रक्सा के लिए मेवड वासियों को साथ लेकर जिसमें बराहमन, राजपूत, विल, मिना, गाडोलिय, लोहार सभी जाती के जन्यूत स्वारा सोतनतरता की लड़ाई विदेसी गुस्पेटी है बाबर के वन्स बिली के मोगल बादसाय जिलालूदीन अकबर इसका सासन संपूर्ण बारत में विस्तापित हो चुका था मेवार राज्य के महाराना ने उनको तुनोती दे रखी थी कि इससे अकबर बहुत बयबित था उसने मेवार को अधिन कर परताप को जिन्दा या मुर्दा पकड़ लाने के लिए सू सज्जित योदाओं की विसाल सेनपों परताप के भय से स्वयम नहीं आकर कि हिंदू सेनापती अमेर जेपुर के राजा मान से अन्य मुगल सेनापतियों के साथ यहां लड़ने को बेजा था दोस्तों कुछ लोग क्या करते हैं कि यह जो काटी है यह हल्दी गाटी है और इसको हल्दी गाटी का असली हल्दी गाटी समझ के मतलब यहीं से वाफिस चले जाते हैं असली हल्दी गाटी का दर्रा जो है वो हम देखने वाले हैं तो उस तर्रे को पूरा जो दर्रा था जहां से युद परारम हुआ था वो दर्रा हम देखने वाले हैं दोस्तों यह जो रास्ता आ रहा है यह नादवारा और खबनोर गाम से आ रहा है और यह इदर आगे जाता है नीचे एक रास्ता जाता है इदर देखें एक रास्ता जाता है यहां से वो दर्रा प्रारम होता है यहीं से वो दर्रा प्रारम होता है अंदर से जहां पर हल्दी गाटी का युद जो हुआ था वो युद तरफ से आ रहा है हल्दी काटी वहां पर पहाड़ी को काट कर रोड निकला गया है अलांकि क्या कि कुछ बहुत सारे लोग आते हैं उसी को हल्दी काटी यूद्स्तान समझ कर वापिस चले जाते हैं तो ये मेरे पिछा आप ये देख सकते हैं इदर आए ये ये अंदर जाने का रास्ता है दर्रे के अंदर जाने का और इस तरफ एक बोर्ड लगा हुए बारा सरकार द्वारा ये अत्यादिक एत्यासिक रूची का इस्तान है यहां अठारा जून पंदरा सो चंतर को मारना प्रताप और मोगलबास अकबर के बिच बेंकर युद्ध हुआ था युद रहे हैं यहां से नीचेक रास्ता जाता है इदर देखें एक रास्ता जाता है यहां से वो दर्रा प्रारम होता है यहीं से वो दर्रा प्रारम होता है अंदर से जहां पर हल्दी गाटिका युद्ध हुआ था वो युद्ध प्रारम हुआ था इस्टार्ट यहीं से हुआ थ दोस्तु यह रास्ता है इस तरह का चाड़िया है और पत्थर बीचे हुए है धर्रे तक जाने के लिए यह आप देख सकते हैं दोस्तु यह जगे यह जो इलाका है यह वन विबाग के अंदर आता है और तो चलिए उस तर्रे को हम देखते हैं चंगल अंदर रास्ते और बने हुए हैं यह एक रास्ता इधर जाता है और यह मेरे साब सवापिस रोड के उपर जाता है और यह जाता है तर्रे की तरफ दोस्तों कापी मसकत के बाद भाइनल हम उस दर्रे तक पहुंचे हैं जहां पर यूद परारम हुआ था ये दर्रा आप देख सकते हैं यही वो दर्रा है जहां से हल्दी गाटी का यूद इस्टार्ट हुआ था और चार गंडे के यूद ने पांसु साल का पुराना इत्यास रच दिया तो चलिए इस दर्रे को पुरा देखते हैं जाडियां हैं संबल कर चलना है दोस्तु ये में दर्रा जो हैं जो हल्दी गाटी है उसका रोड से लगबग 200 मीटर की अंदर है जंगल के अंदर 200 मीटर जंगल के अंदर परता है जोस्तु ये पूरा वो तंग दर्रा आप देख सकते हैं जहां पर पिषन युद हुआ था ये देखिए महराणा परताब वीर्स रोमणी महराणा परताब बंदब कितना बयंकर दिन रहा होगा वो उस दिन जिस दिन यहां पर युद हुआ था यह दर्रा देखिये और यह इदर पत्थर जुम्म होगे हैं और इस तरप बड़ी सी चटान हैं यहीं से युद प्रारम हुआ था हलरी गाटे का युद जो हुआ था वो यहीं से प्रारम होता है और खमनोर गाओं के अंदर जाकर खतम होता है वह था हुआप है पिर और रार ट्राम हो बान थुद项 SP नहीं से रभाटे तीस चाह débँरन प्रशब कर दोब कर दो सावा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोस्तों आज के इस एतियासिक वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं और इस वीडियो के माध्यम से हमने हल्दी गाटी और हल्दी गाटी का असली धर्राज, देखा यह वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों वीडियो गर अच्छा लगाओ तो एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर आप पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि मैं कोई भी वीडियो प्लोड कुरतों सबसे बेला आप तक पहुंस सकें दोस्तों मिल दे हैं महाराना परताप के एक और इत्यासिक वीडियो के अंदर तब तक लिए अपना ख्याल रगिएगा जये बारत जये महाराना परताप